om shanti. आज दिनांक 17 june 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, अचल स्थिति द्वारा मास्टर दाता बनने वाले विश्व कल्याणकारी भव। आज विश्व कल्याणकारी पिता परमात्मा निराकार, हम निराकार आत्माओं को विश्व कल्याणकारी भाव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, अचल स्थिति द्वारा मास्टर दाता बनने वाले विश्व कल्याणकारी भाव। डिटेल में बाबा कहते, जो अचल स्थिति वाले हैं उनके अंदर यही शुभ भावना, शुभ कामना उत्पन्न होती है कि यह भी अचल हो जाएं। अचल स्थिति वालों का विशेष गुण होगा रहम दिल। अर्थात बाबा हम बच्चों को अचल अडोल रहने वाली आत्मा की मुख्य निशानियां बताते। बाबा कहते कि वे आत्माएं सर्व आत्माओं के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना रखेंगी। वे सर्व आत्माओं के प्रति रहमदिल होकर रहम का दान देंगी। अर्थात जो आत्माएं पिता परमात्मा पर निश्चय बुद्धि होकर निश्चिंत हो जाती हैं, संपूर्ण संपन्न बन जाती हैं, वे आत्माएं अचल अडोल रहती हैं। वे सदा सर्व आत्माओं को रहम का दान देती हैं, शुभ भावना शुभ कामना द्वारा सभी को हिम्मत की टांग देती हैं। तो बाबा कहते, तुम आत्माएं वे विशेष आत्माएं हो जो संगम युग पर विश्व कल्याणकारी पिता की संतान मास्टर विश्व कल्याणकारी बनती हो। तुम्हें बाबा विश्व के कल्याण अर्थ निमित्त बनाता है। तो जो बच्चे निश्चय बुद्धि होते हैं वे बच्चे अपने भविष्य प्रारब्ध को लेकर निश्चिंत रहते हैं। फिर चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, कोई भी आत्माओं का व्यवहार हो, हर समय वह पर स्थिति का प्रभाव अपने ऊपर नहीं लेते। वे सर्व आत्माओं के प्रति समान दृष्टि, समान वृत्ति और समान कृति रखते हैं। सर्व आत्माओं को शुभ भावना, शुभ कामना देते हैं। चाहे कोई ग्लानि करने वाली हो, अपकारी आत्मा हो, चाहे कैसा भी परिस्थिति का स्वरूप हो। तो बाबा कहते, हर समय अचल अडोल रहना अर्थात उस पिता परमात्मा को सदा साथ रखना, क्योंकि जब सर्वशक्तिमान साथ है तो।
निश्चय बुद्धि सदा विजयंती, संशय बुद्धि विनश्यंती। तो हमें स्वयं पर, पिता परमात्मा पर और ड्रामा के हर सीन पर निश्चय बुद्धि होकर निश्चिंत रहकर अचल अडोल रहना है। सर्व आत्माओं को शुभ भावना, शुभ कामना देना है और सर्व आत्माओं के प्रति रहम दिल बनकर उन्हें हिम्मत और उल्लास में लाना है। बाबा आगे कहते, हर आत्मा के प्रति सदा दातापन की भावना होगी। उनका विशेष टाइटल ही है विश्व कल्याणकारी। उनके अंदर किसी भी आत्मा के प्रति घृणा भाव, द्वेष भाव, ईर्षा भाव व ग्लानि का भाव उत्पन्न नहीं हो सकता। सदा ही कल्याण का भाव होगा। तो जो आत्माएं बाबा कहते विश्व कल्याणकारी आत्माएं हैं, वे सदा हद से निकलकर बेहद में होती हैं। वे सदा यह स्मृति रखती हैं कि हम सब आत्माएं उस पिता निराकार परमात्मा की संतान हैं। निराकार पिता परमात्मा की संतान हम सब आपस में भाई भाई हैं। तो जो आत्माएं विश्व कल्याणकारी आत्माएं हैं, वे सर्व आत्माओं के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना के साथ साथ अपने हर कर्म द्वारा, हर बोल द्वारा, हर संकल्प द्वारा विश्व का कल्याण ही करती हैं। तो सर्व आत्माओं के प्रति रहमदिल बनकर सर्व आत्माओं को पिता परमात्मा का परिचय देना, पिता परमात्मा द्वारा प्राप्त गुण ज्ञान तथा शक्तियों का दान देना, यही विश्व कल्याणकारी आत्मा की विशेषता है। Slogan में बाबा कहते, शांति की शक्ति ही अन्य के विरोध, शांति की शक्ति ही अन्य के क्रोध अग्नि को बुझाने का साधन है। शांति की शक्ति ही अन्य के क्रोध अग्नि को बुझाने का साधन है। अर्थात बाबा हमें सदा कहते, एक हाथ से ताली नहीं बजती। जब कोई आत्मा क्रोध वश होती है, परवश होती है, तो उस आत्मा को शांत करने का सबसे बड़ा आधार है शांति की शक्ति का प्रयोग करना, अंतर्मुखी होकर रहना। उस समय एक दो मिनट के लिए उस स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाना। तो जब हम शांति को धारण करते हैं, उस क्रोधी आत्मा को शांति का दान देते हैं, तो वह आत्मा भी क्रोध से मुक्त होकर शांत हो जाती है। आज बाबा ने हम बच्चों को महावाक्य में जो सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा कहते, मीठे बच्चे, याद में रहे, अपने विकर्मों की प्रायश्चित करो, विकर्माजीत बन जाएंगे। याद में रहे, अपने विकर्मों का प्रायश्चित करो तो विकर्माजीत बन जाएंगे, पुराने सब हिसाब किताब चुकतू हो जाएंगे। प्रश्न किया बाबा ने, किन बच्चों से हर बात का त्याग सहज हो जाता है? किन बच्चों से हर बात का त्याग सहज हो जाता है? उत्तर में बाबा कहते, जिन बच्चों को अंदर से वैराग्य आता है वह हर बात का त्याग सहज ही कर लेते हैं। तुम बच्चों के अंदर अब यह इच्छाएं नहीं होना चाहिए कि यह पहनूं, यह खाऊं, यह करूं। देह सहित सारी पुरानी दुनिया का त्याग करना है। आप बाबा कहते, बाप आए हैं तुम्हें हथेली पर बहिश्त देने, तो इस पुरानी दुनिया से बुद्धि योग हट जाना चाहिए। तो वैराग्य वे बच्चे कर सकते हैं जो कोई इच्छा मनोकामना ना रखते हों, पुरानी दुनिया से जिन्होंने त्याग कर लिया हो, सुख सुविधा के साधनों से उपराम हो गए हों, देह तथा देह के बंधनों से उपराम हो गए हों, उनके लिए बाबा कहते, तुम बच्चों को मैं हाथों पर बहिश्त लाया हूं, तो इस पुरानी दुनिया से बुद्धि योग हट जाना चाहिए। गीत सुनाया बाबा ने, माता ओ माता तू ही सबकी भाग्य विधाता। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते, पहली पॉइंट, पुण्य आत्मा बनने के लिए याद की मेहनत करनी है। सब हिसाब किताब समाप्त कर पास विद ऑनर हो, इज्जत से जाना है। इसलिए कर्म भोग से डरना नहीं है, खुशी खुशी चुकतू करना है। पुण्य आत्मा बनने के लिए याद की मेहनत करनी है, सब हिसाब किताब समाप्त कर पास विद ऑनर हो, इज्जत से जाना है। इसलिए कर्म भोग से डरना नहीं है, खुशी खुशी चुकतू करना है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते, सदा इसी नशे में रहना है कि हम भविष्य प्रिंस प्रिंसेज बन रहे हैं। यह है प्रिंस प्रिंसेज बनने की कॉलेज। सदा इसी नशे में रहना है कि हम भविष्य प्रिंस प्रिंसेज बन रहे हैं। यह है प्रिंस प्रिंसेज बनने की कॉलेज। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।